Morning students student today is fifteen May आज पंद्रह मई है और आज हमारा सॉरी आज हमारी हिंदी की क्लास है। हमारी हिंदी की बुक है niharika। ओके, हमने इसका जो फर्स्ट चैप्टर है यानी फर्स्ट पोएम थी इसकी, उसको sheesh nwate hum, हमने ये कर ली है। उसके बाद हमने इसके शब्दार्थ लिखे और याद किए हैं और ये जो प्रश्न उत्तर थे, वाक्य बनाओ भी हम इसके कर चुके हैं, ठीक है। आज इसकी कुछ एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है, कुछ खाली स्थान है वो हमें इनके पूरे करने हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए हमें पेज नंबर हमारा है एट और इसमें सेकंड क्वेश्चन हमें दिया है, पंक्तियाँ पूरी कीजिए। हमें ये लाइंस पूरी करनी है। जो रहता है सबके डैश, तो इसको हम पीछे से भी देख सकते हैं। जो रहता है, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जो रहता है सबके मन में, ठीक है। तो मैंने यहाँ से देखकर इसको फिल कर दिया है। जो रहता है सबके मन में, धरती अंबर के कण कण में, ठीक है, ये ऐसे फिल हो गया है। ऐसे ही दूसरा दिया हुआ था हमें, जो डैश रख वाला है। यहाँ पर देखिए नीचे इन लाइनों में लिखा हुआ है, जो हम सबका रख वाला है, जो सबको देने वाला है, ठीक है। तो हमने यहीं से फिल किया है, जो हम सबका रखवाला है, जो सबको देने वाला है। ओके, ये फिलअप्स में ऐसे फिल करना था। और इसके बाद हमें यहाँ पर देखिए टिक लगाना है कि जो इनमें से सही आंसर है उसको। गिरजाघर कहते हैं, किसे कहते हैं? सिखों के प्रार्थना स्थान को, हिंदुओं के प्रार्थना स्थान को या ईसाइयों के प्रार्थना स्थान को? गिरजाघर हमें मालूम है गिरजाघर में कौन करता है? ईसाई प्रार्थना करते हैं, तो ईसाइयों का प्रार्थना स्थान है गिरजाघर। कविता में उसको शब्द प्रयोग हुआ है। अब उसको पहले तो ये देखिए कहाँ हुआ है उसको शब्द प्रयोग। ये देखिए लास्ट की लाइन थी, उसको sheesh nwate हैं हम। हम किसको शीश नवाते हैं यहाँ पर? हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर? ईश्वर की। तो हम किसको शीश नवाने की बात कर रहे थे? ईश्वर की। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन भी है ईसाइयों के लिए, ईश्वर के लिए या बच्चों के लिए। तो आंसर क्या आएगा? ईश्वर के लिए, ठीक है। उसके बाद अभी पहले नीचे देखिए, यहाँ देखिए कुछ इस तरह से लिखा हुआ था, धरती और अंबर। यहाँ पर इसने क्या किया है, इस और को हटाकर यहाँ बीच में एक ऐसी छोटी सी लाइन लगाई है, इसको हम योजक बोलते हैं। और बाकी के दोनों वर्ड ऐसे ही लिखे हुए हैं, धरती योजक अंबर, पर इसको पढ़ना ऐसे ही होता है, धरती अंबर। सूरज चंदा, तो इसमें भी और को हटाकर ऐसे कर दिया है, सूरज चंदा। तो मंदिर मस्जिद, ये देखिए मैंने भी इसको ऐसे ही लिखना है, मंदिर मस्जिद और सिख ईसाई, ठीक है। समानार्थक शब्द होते हैं कि जैसे कि आपका घर में किसी का नाम दो भी हो जाते हैं ना, घर में कुछ होता है, स्कूल में कुछ होता है। ऐसी हमारी कुछ चीज, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनके दो नाम होते हैं तो उसको हम बोलते हैं समानार्थक शब्द। धरती धरती को हम और क्या बोल सकते हैं? धरा, ठीक है? धरा। सूरज को क्या बोलते हैं? सूर्य। अंबर, आकाश और चंदा, चाँद, ठीक है? अभी हमारा ये रह गया था कविता की वह पंक्ति लिखिए जिसमें कि ये लाइनें लिखी हैं। देखिए, इसके लिए मैंने आपके लिए एक नोटबुक तैयार की है। आपको भी ये वाला जो क्वेश्चन है ये नोटबुक पर ऐसे ही सुंदर सुंदर करना है। क्या लिखा है? कविता की पंक्ति लिखिए। कविता की पंक्ति क्या थी, उसका अर्थ जो था पहले हम वो देखते हैं। जिस वो पंक्ति लिखनी है जिसमें बताया गया है कि ईश्वर सबके मन में रहता है, तो वो पंक्ति कौन सी थी जिसमें ये जिस लाइन का मतलब ये था, वो थी जो रहता है सबके मन में। तो उस लाइन का आंसर ये आएगा, जो रहता है सबके मन में, ठीक है। ऐसे ही एक और हमें दिया है, ईश्वर को आकाश और पृथ्वी के प्रत्येक कण में रहने वाला बताया गया है। वो कौन सी लाइन थी इस कविता के अंदर जिसमें ये बताया गया कि ईश्वर धरती और आकाश के कण कण में रहता है? तो ये देखिए इसकी पंक्ति थी धरती अंबर के कण कण में, ठीक है, धरती अंबर के कण कण में। फिर लास्ट हमारा दिया था ईश्वर को सिर झुकाने की बात कही गई है। वह कौन सी लाइन है जिसमें बोला गया है कि ईश्वर को सिर झुकाना चाहिए? तो उसके लिए पंक्ति है उसको sheesh nwate हैं हम। ओके स्टूडेंट्स, आपको ये वाला पेज जो है वो नोटबुक में करना है और ये जो फिलअप्स और ये जो मैंने बुक में काम किया है आपको ये बुक में ही करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। और ये हमारी पहली जो पोयम थी उसको sheesh nwate हैं हम, आज ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे लर्न करेंगे साथ साथ और इसके साथ ही हम अपना अगला काम भी शुरू करेंगे अगली वीडियो में। Okay students, have a nice day, bye bye.